हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ज़बरदस्त नाश्ते की recipe जो कि ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। सिर्फ 10 मिनट में बनने वाला ये क्रिस्पी टेस्टी नाश्ता बहुत ही कम चीज़ों से हम बना सकते हैं। यहाँ तक कि जब आप अपने मेहमानों को खिलाएंगे तो मेहमान भी पूछेंगे आपने इसे किस रेस्टोरेंट से मंगाया है।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने दो बड़े साइज़ के aloo ले लिए हैं उबले हुए, और aloo जो हैं वो ठंडे होने चाहिए, गर्म नहीं होने चाहिए क्योंकि फिर वो बहुत ज़्यादा गीले हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने आलूओं को छील लिया है। अब मैं इसके अंदर मटर ऐड करने वाली हूँ। मैंने मटर को 10 मिनट के लिए उबाल लिया था। ये उबली हुई मटर है और ये आपको अपने हिसाब से डालनी है। अगर ज़्यादा मटर पसंद करते हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं, कम पसंद करते हैं तो कम डाल सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक प्याज, छोटे साइज़ की मैंने प्याज ली थी जिसे बारीक काट लिया था, ये ऐड कर देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च, क्योंकि ये जो नाश्ता बनने वाला है बहुत ही ज़्यादा चटपटा होता है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, हल्की सी लाल मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला, और यहाँ पे मैं ऐड करने वाली हूँ एक टीस्पून के करीब चाट मसाला। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। तो आप अपने हिसाब से चाट मसाला की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मुझे थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैं थोड़ा ज़्यादा डाल देती हूँ। अब सारी चीज़ों को हमें मैश करना है। जो यहाँ पे aloo हमने लिए हैं उसे हमने मैश नहीं किया था, मटर को मैश नहीं किया है, तो सारी चीज़ों को हम मैश कर लेंगे। आप यहाँ पे मैशर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो हाथ से भी सारी चीज़ें मैश कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मैश कर लिया है और ये हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। अब इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ दो टेबलस्पून टमाटो केचप। अगर आप चटपटा ज़्यादा पसंद करते हैं तो रेड चिली सॉस भी डाल सकते हैं इसके अंदर, और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो केचप भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये दो चम्मच केचप मिला दी है और बहुत ज़्यादा केचप नहीं मिलाएंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा और जो स्टफिंग है वो भी पतली हो जाएगी। अब मैं लास्ट में इसमें डाल रही हूँ हरा धनिया।
अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये हमारी बहुत ही बढ़िया चटपटी सी स्टफिंग तैयार हो गई है। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है और देखा कितना झटपट। तो इसकी स्टफिंग तैयार हो गई है। अब बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ब्राउन ब्रेड ली है, आप वाइट ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जितना आपको नाश्ता बनाना है उसके हिसाब से आप ब्रेड ले लीजिएगा। मैंने पाँच छः ब्रेड ली है और इसके हम साइड्स को कट कर लेंगे। इस तरह से आप चाकू से भी कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कैंची से कर रही हूँ तो कैंची से क्या होता है, जल्दी कट हो जाता है और बहुत फिनिशिंग के साथ कट होता है। तो ये मैंने इस तरीके से इसके साइड्स कट कर लिए हैं। सारी ब्रेड जितनी भी है उनके साइड्स में इस तरह से कट कर लूँगी और इसका भी मैं बताऊँगी आपको क्या करना है। तो इस तरह से ये देखिए कितनी फटाफट कैंची से ये काम हो जाता है, चाकू से थोड़ा टाइम लगता है और थोड़ा फिनिशिंग भी कम आती है। तो यहाँ पे मैंने ब्रेड अलग कर ली है और इसके कॉर्नर्स अलग कर लिए हैं। तो ब्रेड को फ़िलहाल मैं साइड में रख देती हूँ। इसे मैं बताऊंगी आपको कैसे यूज़ करना है। ये जो हमने साइड्स इसकी काटी हैं इसे हमें ग्राइंड करना है क्योंकि हमें बनाने हैं इसके ब्रेड क्रम। तो ये हमारे फ्रेश वाले ब्रेड क्रम तैयार हो जाएंगे। तो इस तरह से मैं इसे सबसे पहले तो ग्राइंड कर लूँगी और ब्रेड क्रम्स तैयार करूँगी। तो यहाँ पे हमारे ब्रेड क्रम्स तैयार हो गए। मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह से तैयार हुए हैं। इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है और ये कुछ चूरा चूरा सा हो गया है ब्रेड का, तो इसे ही ब्रेड क्रम बोला जाता है। बहुत लोगों को नहीं समझ में आता है। तो ये देखिए इस तरह से ये ब्रेड क्रम तैयार हो गया है। बिल्कुल बारीक मैंने पीस लिया जितना मैं पीस सकती थी। इसमें कुछ मोटे टुकड़े भी रह गए हैं तो वो हम हटा देंगे। तो ये देखिए एक दो मोटे टुकड़े भी आपको दिख रहे होंगे तो वो हमें रिजेक्ट कर देने हैं। बाकी जो पूरा है वो ब्रेड क्रम हमारा तैयार हो गया है। अब मैं यहाँ पे एक बाउल ले रही हूँ और इसके अंदर दो टेबल स्पून में मैदा का इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ ही मैं यहाँ पे डाल दूँगी दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। तो दो टेबल स्पून मैदा, दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर का हमें इस्तेमाल करना है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। हमें एक थोड़ा सा फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का घोल तैयार करना है। हमें ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा चाहिए और ना बहुत ज़्यादा पतला चाहिए, हमें थोड़ा सा फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का घोल तैयार करना है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और साथ ही थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड कर देंगे। तो ये हमारा बहुत ही अच्छा घोल तैयार हो गया। मैं आपको इसका फ़्लो भी दिखा देती हूँ किस तरह का हमने घोल तैयार किया है। तो थोड़ी सी मैंने मीडियम से थोड़ी पतली कंसिस्टेंसी इसकी रखी है। ये देखिए मुझे थोड़ा गाढ़ा लग रहा था, मैंने थोड़ा पतला कर दिया, तो आपको मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं है, बस इतना है ये अच्छे से कोट कर ले। तो इसे मैं साइड में रख देती हूँ और जो ब्रेड क्रम हमने तैयार किए थे उसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो देखिए एक दो मोटे टुकड़े भी आपको दिख रहे हैं तो इसे हम हटा देंगे। तो ये हमारी ब्राउन ब्रेड से ब्रेड क्रम तैयार हो गए हैं। इसे फ्रेश वाले ब्रेड क्रम बोला जाता है। एक होते हैं ड्राई वाले जिसमें ब्रेड को सुखा के बनाया जाता है। अब मैंने यहाँ पे बाउल में पानी ले लिया है, अपना ये जो घोल हमने तैयार किया था वो ले लिया है और ब्रेड क्रम ले लिए हैं। अब ये जो ब्रेड है इसे हम पानी में डिप करेंगे जैसे हम ब्रेड रोल बनाते हैं। तो आज हम ब्रेड रोल नहीं बना रहे हैं, उसी तरह की मिलती जुलती ही एक recipe बना रहे हैं। बहुत ही उससे भी कहीं ज़्यादा ये टेस्टी नाश्ता बनने वाला है। तो यहाँ पे मैंने ब्रेड को अच्छे से भिगो लिया है पानी में और इसे मैं अच्छे से निचोड़ लूँगी। बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, अच्छे से दबा दबा कर निचोड़ लें। अब इसके अंदर मैं ये अपनी चटपटी वाली स्टफिंग डालने वाली हूँ और इसे मैं इस तरीके से रोल कर दूँगी। जैसे हम ब्रेड रोल करते हैं ना, बिल्कुल सेम उसी तरीके से, और इसका जो एक्स्ट्रा पानी वो मैं दबा के इस तरह से निकाल दूँगी। इसे मैं थोड़ा सा फ्लैट कर दूँगी क्योंकि ब्रेड रोल नहीं बना रहे हैं, मैं थोड़ा सा डिफरेंट नाश्ता बना रही हूँ। तो इसे मैंने थोड़ा सा फ्लैट कर दिया है, अलग शेप दे दी है और कहीं से भी खुले नहीं, हर जगह से बंद कर दें। अब मैं ये जो घोल है इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूँ क्योंकि नीचे बैठ जाता है। तो मिक्स करने के बाद इस तरह से इस नाश्ते को हम कोट कर लेंगे और फटाफट से ब्रेड क्रम से इस तरह से कोट कर देंगे। तो ये जो नाश्ता है ये बहुत कम तेल में बनता है क्योंकि इसके ऊपर जो हमने कोटिंग की है ना, उसकी वजह से ये बहुत कम तेल को अब्जॉर्ब करता है, साथ ही बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी बनता है। तो ब्रेड रोल से थोड़ा डिफरेंट है। उसमें क्या होता है, ब्रेड रोल में काफ़ी ज़्यादा तेल अब्जॉर्ब होता है, इसमें बहुत कम तेल अब्जॉर्ब होगा। तो इस तरह से ही मैंने सारा नाश्ता तैयार कर लिया है। देखने में इतना सुंदर लग रहा है, अभी ये बनने के बाद और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे मैं कढ़ाई में तेल गरम कर रही हूँ। तेल हमारा मीडियम हॉट होना चाहिए। इसके बाद हम इसमें एक एक करके ये नाश्ता ऐड कर देंगे। तो बहुत ज़्यादा कढ़ाई को भरेंगे नहीं, मैं यहाँ पे सिर्फ तीन पीस डालने वाली हूँ क्योंकि जो नाश्ता है वो बड़े साइज़ का है। गैस को मीडियम पे रखें, इसे हमें मीडियम पे ही फ्राई करना है। अभी जब ये एक साइड से सिक जाएंगे मैं इसे पलट दूँगी। तो ये इसे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता फ्राई होने में, बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं। और इसकी आवाज़ भी मैं आपको सुनवाऊंगी कितना क्रिस्पी बनता है। और तेल भी बहुत कम एब्जॉर्ब करता है क्योंकि इसके ऊपर हमने एक कोटिंग चढ़ा दी थी जिसकी वजह से ये तेल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करता। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, बहुत ही बढ़िया नाश्ता झटपट से तैयार हो जाता है। इसे मैं निकालने वाली हूँ टिश्यू पेपर पे ताकि जितना भी इसमें ऑयल लगा है वो भी सारा निकल जाए। अब मैं बाकी के बचे हुए पीसेस डाल देती हूँ। तो मैं फिर से तीन पीसेस डालूँगी और ज़्यादा नहीं भरेंगे कढ़ाई को, ज़्यादा भर देंगे तो ये आपस में चिपक जाएंगे और टूट भी सकते हैं। तो ये देखिए हमारे ये वाले भी तैयार हो गए हैं, ये तीन पीस भी तैयार हो गए हैं। अब मैं बाकी के बचे हुए भी इसमें डाल देती हूँ। तो कि देखिए कितना आसान था इसे बनाना, कितना झटपट ये नाश्ता हमारा तैयार हो गया है। मेहमानों को खिलाएंगे तो मेहमान भी तारीफ़ करते बिल्कुल नहीं थकेंगे। बहुत ही यमी लगता है देखने में, इतना सुंदर, ऐसा लगता है किसी रेस्टोरेंट से आपने मंगाया है। और गर्मा गर्म खाइए, इसे बहुत मज़ा आने वाला है। इसकी मैं आवाज़ भी आपको सुनवाऊंगी, बहुत ही मतलब इतना क्रिस्पी है कि आपको बहुत ज़्यादा तारीफ़ मिलने वाली है। तो आवाज़ सुनिए इसकी।
तो आपने देख लिया कितना क्रिस्पी ये नाश्ता बना है, देखने में कितना बढ़िया लग रहा है। अंदर से तोड़ के भी दिखा देती हूँ, बहुत ही बढ़िया एकदम चटपटी वाली स्टफिंग है। तो खुद भी खाइए, जब भी आपका मन करे आप इसे फटाफट बनाइए, टाइम नहीं लगता बनाने में। बच्चों को, बड़ों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। मेहमानों को खिलाइए, मेहमान भी नहीं पहचान पाएंगे कि आपने इसे घर पे बनाया है। इतना टेस्टी लगता है कि बार बार मांग मांग के खाएंगे। बच्चे हो या बड़े, सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। देखने में बहुत सुंदर लगता है, खाने में उससे भी कहीं ज़्यादा ये टेस्टी है। तो आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस तरह की वीडियोस बनाने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के।